Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो लेके आई हूं। तो देखिए, आपके आगामी वीपीडीओ एग्जाम के रिगार्डिंग आज मैं आप सभी के लिए उत्तराखंड के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की रिवीजन क्लास लेके आई हूं। ये रिवीजन क्लास आपके वीपीडीओ एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। आप सभी लोग हमारी इस क्लास में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहिएगा। चलिए आज की इस क्लास को हम स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम अपने चैनल पर आपके आगामी एग्जाम के रिगार्डिंग कोई भी वीडियो अपलोड करते हैं तो उसका लिंक आपको तुरंत मिल सके। आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ये भी Study with Aim के नाम से ही बना हुआ है। टेलीग्राम ग्रुप पर रात को आठ बजे क्विज भी कराई जा रही है। इसके अलावा इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स जो होती हैं वो भी आपको टेलीग्राम ग्रुप पर ही प्रोवाइड की जाती हैं, तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए सीरीज़ स्टार्ट कर लेते हैं और इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, उत्तराखंड सेवा निधि एवं पर्यावरण शिक्षा संस्थान कहाँ स्थित है? तो देखिए, उत्तराखंड सेवा निधि एवं पर्यावरण शिक्षा संस्थान ये आपका कहाँ पर स्थित है? अल्मोड़ा में स्थित है। ऑप्शन फोर्थ बिल्कुल राइट आंसर है आपका यहाँ पर। और देखिए, इसके अलावा और संस्थान भी है अल्मोड़ा जनपद में, जैसे कि हो गया आपका गोविंद वल्लभ पंत हिमालय पर्यावरण संस्थान जो कि अल्मोड़ा में स्थित है। इसके अलावा रक्षा कृषि शोध संस्थान ये भी आपके अल्मोड़ा में स्थित है। पूछा जा सकता है कौन सा संस्थान कहाँ पर है। लोक कला संस्थान की स्थापना भी अल्मोड़ा में ही की गई है, तो इन पॉइंट्स को आप लोग याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बोक्सा बिरादरी पंचायत का सबसे बड़ा अधिकारी कौन होता है? तो देखिए, बोक्सा बिरादरी पंचायत जो है यहाँ पर सबसे बड़ा अधिकारी कौन होता है ये बताना है। तो करेक्ट आंसर है आपका तखत या फिर तख्त इसको कहा जाता है। तो बोक्सा बिरादरी पंचायत का सबसे बड़ा अधिकारी होता है तखत। बोक्सा जनजाति में बिरादरी पंचायत होती है जो न्याय व कानून व्यवस्था के लिए उत्तरदायी है। और देखिए, बिरादरी पंचायत में कितने सदस्य होते हैं? पांच सदस्य होते हैं, ये ध्यान रखिएगा। बिरादरी पंचायत में पांच सदस्य हैं और इस पंचायत का सबसे बड़ा अधिकारी कौन होता है? तखत होता है। तखत के नीचे एक मुंसिफ, एक दरोगा व दो सिपाही होते हैं। बिरादरी पंचायत के जो सभी सदस्य हैं ये वंशानुगत होते हैं। तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देहरादून का सुल्तान किसे कहा जाता है? देखिए, देहरादून का सुल्तान कहा जाता है किसे? महावीर त्यागी को। ऑप्शन थर्ड बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कुमाऊं के किस क्षेत्र को मानसखंड में शैल देश कहा गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखिए कुमाऊं का ये क्षेत्र है गंगोलीहाट क्षेत्र, जिसे मानसखंड में कहा गया है शैल देश। देखिए गंगोलीहाट किस जनपद में स्थित है पूछ लिया जाए तो याद रखिएगा पिथौरागढ़ जनपद में। पिथौरागढ़ जनपद में आपका स्थित है गंगोलीहाट और सरयू व राम गंगा नदी के बीच स्थित है गंगोलीहाट। और यहाँ मनकोटी राजाओं का शासन रहा। मनकोटी राजाओं के बारे में जानवी नौला के एक लेख में मिलता है। और देखिए मानस खंड में गंगोलीहाट के लिए क्या कहा गया है? शैल देश शब्द कहा गया है। अगला देखेंगे भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम ये वर्ष 1972 में लागू हुआ। ऑप्शन सेकंड बिल्कुल राइट आंसर है। भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम वर्ष 1972 भारत सरकार ने वर्ष 1972 ईस्वी में इस उद्देश्य से पारित किया था कि वन्य जीवों के अवैध शिकार तथा उसके हाड़ मांस और खाल के व्यापार पर रोक लगाई जा सके और इसे वर्ष 2003 में संशोधित किया गया और इसका नाम भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 2002 रखा गया, जिसके तहत इसमें दंड तथा जुर्माना जो है इसे और भी कठोर कर दिया गया। और देखिए ऐसे ही आपसे पूछ लिया जा सकता है कि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ या कब पारित किया गया। तो पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित किया गया आपके 1986 में, वर्ष 1986 में। ये भी आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकता है आयोग के द्वारा। और आपसे पूछ लिया जाए प्रोजेक्ट टाइगर कब लाया गया, तो देखिए प्रोजेक्ट टाइगर जो है इसकी शुरुआत की गई थी 1973। तो ये भी आपका महत्वपूर्ण पॉइंट है, नोट डाउन कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राज्य विधान परिषद का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में रखा गया है? देखिए राज्य विधान परिषद का प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद 171 में रखा गया है। ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। राज्य विधान परिषद का प्रावधान यानी कि विधान परिषदों की जो संरचना है ये भारतीय संविधान के अनुच्छेद 171 में है। अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर एक के अनुसार राज्य की विधान परिषद के सदस्यों की कुल संख्या उस राज्य की विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या के एक तिहाई से अधिक नहीं होगी, परंतु किसी राज्य की विधान परिषद के सदस्यों की संख्या किसी भी दशा में 40 से कम नहीं होगी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय कपास अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? देखिए भारतीय कपास अनुसंधान संस्थान स्थित है आपके नागपुर में। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। राज्य पूछ लिया जाए तो आपका हो जाएगा कौन सा राज्य? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र राज्य में ये स्थित है। और इसकी स्थापना की बात की जाए भारतीय कपास अनुसंधान संस्थान की, तो इसकी स्थापना वर्ष 1976 में की गई। यह संस्थान भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अधीन कार्य करता है और यह संस्थान कपास के दीर्घकालिक अनुसंधान को बढ़ावा देता है। अगला क्वेश्चन है आपका, आसवान बांध किस नदी पर स्थित है? देखिए आसवान बांध ये स्थित है आपके इनमें से नील नदी पर। ऑप्शन थर्ड बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, रम्माण उत्सव को विश्व प्रसिद्धि दिलाने में किसकी भूमिका थी? देखिए रम्माण उत्सव जो है इसे विश्व प्रसिद्धि दिलाने में भूमिका थी कुशल सिंह भंडारी की। ऑप्शन फोर्थ बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए रम्माण उत्सव जो है ये कहाँ पर मनाया जाता है? चमोली में मनाया जाता है, आप सभी को पता होगा। चमोली में कहाँ पर मनाया जाता है पूछ लिया जाए, गांव पूछ लिया जाएगा तो भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन को हर तरीके से आपको अच्छे से पढ़ना है ताकि आयोग आपसे कोई भी क्वेश्चन पुटअप करे तो आप बिल्कुल ही करेक्ट करके आए वहाँ पे। देखिए रम्माण उत्सव जो है ये चमोली के जोशीमठ ब्लॉक के सलूट गांव में, सलूट गांव में मनाया जाता है। अप्रैल महीने में यह उत्सव मनाया जाता है और 11 से लेकर 13 दिनों तक यह उत्सव मनाया जाता है। 2 अक्टूबर 2009 को रम्माण उत्सव को यूनेस्को ने विश्व धरोहर घोषित किया था। ये ध्यान रखेंगे, विश्व धरोहर है ये रम्माण उत्सव जो है, ये आपको याद रखना है। और 2009 में से यूनेस्को ने विश्व धरोहर घोषित किया। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में सर्वप्रथम गंधक की खोज कब की गई? उत्तराखंड राज्य में सर्वप्रथम गंधक की खोज हुई थी 1957 में, वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में, यानी कि ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। राज्य में सर्वप्रथम गंधक की खोज उन्नीस सौ सत्तावन में कहाँ पर की गई थी? चमोली में की गई थी। चमोली के रूपगंगा घाटी में इसकी खोज की गई सर्वप्रथम। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अखिल गढ़वाल सभा की स्थापना निम्न में से कहाँ पर हुई थी? अखिल गढ़वाल सभा की स्थापना हुई थी देहरादून में। और देखिए अखिल गढ़वाल सभा की स्थापना कब हुई पूछ लिया जाए तो अखिल गढ़वाल सभा की स्थापना 10 फरवरी, 10 फरवरी उन्नीस सौ बावन को देहरादून में हुई। और इस सभा के अध्यक्ष कौन थे? विशंबर दत्त चंदोला। विशंभर दत्त चंदोला इसके अध्यक्ष थे। देखिए, गढ़वाल में हिंदी पत्रकारिता का भीष्म पितामह किसे कहा जाता है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो देखिए, गढ़वाल में हिंदी पत्रकारिता का भीष्म पितामह कहा जाता है विशंबर दत्त चंदोला को। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अलकनंदा मंदाकिनी नदी के संगम पर कौन सा मंदिर स्थित है? देखिए, अलकनंदा और मंदाकिनी का जो संगम होता है ये होता है आपका कहाँ पर? रुद्रप्रयाग। रुद्रप्रयाग जो है ये आपके पंच प्रयागों में से एक है। यहाँ पर संगम होता है अलकनंदा और मंदाकिनी का। रुद्रप्रयाग जिले का गठन कब हुआ पूछ लिया जाए तो 16 सितंबर उन्नीस सौ सतानवे को रुद्रप्रयाग जिले का गठन किया गया। इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी आप सभी लोग निकालेंगे तो आपकी स्टडी बहुत ही आसान हो जाएगी, इसलिए आप सभी को यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट बताए जा रहे हैं, तो नोट डाउन कर लीजिए इन पॉइंट्स को। तो देखिए, रुद्रप्रयाग में अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम होता है। आप देख लीजिए दिए गए ऑप्शन में रुद्रप्रयाग में कौन सा मंदिर स्थित है, तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा चामुंडा देवी का। चामुंडा देवी का जो मंदिर है ये अलकनंदा और मंदाकिनी नदी के संगम पर स्थित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय वित्त आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई? भारतीय वित्त आयोग की जो स्थापना हुई थी ये हुई थी आपके 1951 में, वर्ष 1951 में। भारतीय वित्त आयोग का गठन एक संवैधानिक निकाय के रूप में अनुच्छेद 280 के अंतर्गत किया जाता है। ये देखेंगे, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 280 के अंतर्गत इसका गठन किया जाता है एक संवैधानिक निकाय के रूप में। इंपॉर्टेंट पॉइंट है और यह एक अर्धन्यायिक संस्था होती है। इसका गठन भारत के राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन है आपका, ब्लैक पैगोडा के नाम से विख्यात मंदिर कौन सा है? देखिए, ब्लैक पैगोडा के नाम से विख्यात मंदिर है यहाँ पर कोणार्क मंदिर। ऑप्शन सेकंड बिल्कुल राइट आंसर है। कोणार्क सूर्य मंदिर आपके कहाँ पर स्थित है? ओडिशा राज्य में स्थित है। कोणार्क सूर्य मंदिर पूर्वी ओडिशा के पवित्र पुरी शहर के पास स्थित है। पुरी शहर के पास यह मंदिर स्थित है। इसका निर्माण राजा नरसिंह देव प्रथम द्वारा कब करवाया गया था? तेरहवीं शताब्दी यानी कि 1238 से 1264 ईस्वी में किया गया था। राजा नरसिंह देव प्रथम द्वारा इस मंदिर का निर्माण कराया गया और यह गंग वंश के वैभव, स्थापत्य, मजबूती और स्थिरता के साथ साथ ऐतिहासिक परिवेश का प्रतिनिधित्व भी करता है। अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए किस वंश से यह मंदिर संबंधित है तो आपको याद रखना है गंग वंश से। गंग वंश से इस मंदिर का संबंध है।
और इसे यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल भी घोषित किया गया है। कब किया गया ये भी पूछा जा सकता है आप लोगों से, तो 1984 याद रख लीजिए, 1984 में यूनेस्को द्वारा कोणार्क सूर्य मंदिर को विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया। अगला है तेल और प्राकृतिक गैस निगम का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? देखिए तेल और प्राकृतिक गैस निगम यानी कि इन शॉर्ट इसको ONGC बोला जाता है, ONGC। तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर स्थित है ये बताना है। तो दिए गए ऑप्शन में आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा देहरादून। ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए तेल एवं प्राकृतिक गैस निगम यानी कि ONGC 23 जून उन्नीस सौ तिरानवे से प्रारंभ हुई एक भारतीय सार्वजनिक क्षेत्र की पेट्रोलियम कंपनी है और इसे फॉर्च्यून ग्लोबल 500 द्वारा 335वें स्थान पर रखा गया है और यह भारत में कच्चे तेल के कुल उत्पादन में इकहत्तर प्रतिशत और गैस के उत्पादन में इक्यासी प्रतिशत का योगदान करती है और इसे 14 अगस्त 1956 को एक आयोग के रूप में स्थापित किया गया था। ONGC की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया ये भी आप लोगों से पूछा जा सकता है। अलका मित्तल, अलका मित्तल जो हैं ये ONGC की पहली महिला अध्यक्ष बनी थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पर्वतीय राज्य परिषद का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया? ये भी आपका काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखिए पर्वतीय राज्य परिषद का जो गठन है ये किया गया दया कृष्ण पांडे की अध्यक्षता में। ऑप्शन फोर्थ बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए चौबीस पच्चीस जून, चौबीस से पच्चीस जून उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में रामनगर सम्मेलन में पर्वतीय राज्य परिषद का गठन किया गया और इसके अध्यक्ष दया कृष्ण पांडे थे। वर्ष 1973 की अगर हम बात करते हैं तो वर्ष 1973 में पर्वतीय राज्य परिषद का पुनर्गठन किया गया, जिसके तहत दो सांसदों, दो सांसद कौन-कौन थे? एक तो थे प्रताप सिंह नेगी, दूसरे थे नरेंद्र सिंह बिष्ट। तो दो सांसदों को इसमें शामिल किया गया। और देखिए आप लोगों से एक क्वेश्चन इससे रिलेट करके और पूछा जा सकता है, पर्वतीय विकास परिषद का गठन कब हुआ? तो देखिए पर्वतीय राज्य परिषद और पर्वतीय विकास परिषद ये दोनों अलग-अलग चीजें हैं। पर्वतीय विकास परिषद अगर आपसे पूछ लिया जाता है तो पर्वतीय विकास परिषद का जो गठन हुआ था ये वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था। क्यों हुआ था? उत्तर प्रदेश सरकार ने क्षेत्र के विकास के लिए इस परिषद का गठन किया था, पर्वतीय विकास परिषद का। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वसुंधरा जलप्रपात किस जिले में स्थित है? वसुंधरा जलप्रपात है आपके चमोली जिले में। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर है। चमोली के माणा गांव के पास अलकनंदा नदी पर, अलकनंदा नदी पर स्थित है वसुंधरा जलप्रपात। और इस जलप्रपात की ऊंचाई पूछ ली जाए तो 112 मीटर इसकी ऊंचाई है, ये याद रखिए। अगला क्वेश्चन है, तिल्लाना किस नृत्य की प्रस्तुति शैली है? देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपका, आयोग के द्वारा इस तरीके से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं नृत्य से। तो देखिए तिल्लाना जो है ये भरतनाट्यम की प्रस्तुति शैली है। ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। भरतनाट्यम के तिल्लाना शैली में नारी सौंदर्य का प्रदर्शन किया जाता है और भरतनाट्यम प्राचीन नृत्यों में से एक है। भरतनाट्यम जो है ये किस राज्य का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है पूछ लिया जा सकता है। तो देखिए यह तमिलनाडु, तमिलनाडु राज्य का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। और बात करते हैं कथक की, तो कथक जो है ये मूलतः उत्तर भारत का शास्त्रीय नृत्य है। ओडिसी आपका उड़ीसा का प्राचीन नृत्य है और ये पूर्णतः आराधना का नृत्य है। और कुचिपुड़ी नृत्य जो है ये आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश राज्य का नाट्य नृत्य है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड युवा परिषद का गठन कब हुआ था? देखिए उत्तराखंड युवा परिषद का जो गठन किया गया ये कब किया गया बताना है। जिन लोगों को आंसर आ रहा है आप कमेंट करके बताएं कमेंट सेक्शन में। उत्तराखंड युवा परिषद का गठन हुआ था वर्ष 1976 में। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कानपुर निम्न में से किस नदी के किनारे स्थित है? देखिए कानपुर स्थित है आपके गंगा नदी के किनारे। ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। और देखिए तापी नदी के किनारे कौन सा शहर स्थित है पूछ लिया जाए तो तापी नदी के किनारे स्थित है आपका सूरत। इसके अलावा हुगली नदी के किनारे है आपका कलकत्ता शहर। साबरमती नदी के किनारे कौन सा शहर स्थित है पूछ लिया जा सकता है। तो साबरमती के किनारे कौन सा शहर स्थित है? अहमदाबाद जो है ये साबरमती नदी के किनारे स्थित है। इसके अलावा देखिए लखनऊ शहर आपके गोमती नदी के किनारे स्थित है। मुरादाबाद शहर पूछ लिया जाए तो रामगंगा नदी के किनारे स्थित है। ऐसे ही एक और पूछ लिया जाता है कि कटक किस नदी के किनारे स्थित है। कटक बेसिकली आयोग के द्वारा ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो कटक जो है ये महानदी के किनारे स्थित है, इसे याद रखेंगे। और यहाँ पर एक प्रमुख संस्थान है जिसका नाम है चावल अनुसंधान केंद्र। तो चावल अनुसंधान केंद्र भारत में कहाँ स्थित है पूछ लिया जाए तो कटक याद रखेंगे, कटक में स्थित है आपका चावल अनुसंधान केंद्र। आपका 21वां क्वेश्चन है, प्राचीन उत्तराखंड में द्वि तथा त्रिमुद्रा लेख का संबंध किन शासकों से था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए प्राचीन जो उत्तराखंड था तो प्राचीन उत्तराखंड में द्वि तथा त्रिमुद्रा लेख का संबंध था यौधेय शासकों से। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देखिए यौधेय जो थे ये किसके समकालीन थे पूछ लिया जा सकता है। तो यौधेय आपके कुणिंदों के समकालीन थे और इनकी मुद्राएं जो हैं, यौधेयों की जो मुद्राएं हैं ये जौनसार भाबर तथा कालो डांडा से मिली है। नोट डाउन कर लीजिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इनकी जो मुद्राएं हैं ये कहाँ से? जौनसार, भाबर और कालो डांडा से मिली हैं। और यौधेय शासकों के सिक्कों में शूलधारी कार्तिकेय का चित्र अंकित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुमाऊं परिषद की स्थापना का मूल उद्देश्य किसके निवारणार्थ था? कुमाऊं परिषद की स्थापना का मूल उद्देश्य था वन समस्या के निवारणार्थ। ऑप्शन सेकेंड इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देखिए कुमाऊं परिषद की स्थापना की अगर हम बात करते हैं तो सितंबर 1916 में हरगोविंद पंत, बद्रीदत्त पांडे, गोविंद वल्लभ पंत आदि के प्रयासों से नैनीताल में इसकी स्थापना हुई थी और इसका मूल उद्देश्य वन समस्याओं का निवारण करना था। बाद में इस परिषद ने सामाजिक, इसके अलावा आर्थिक, राजनीतिक व शिक्षा संबंधी समस्याओं पर भी कार्य किया। कुमाऊं परिषद का पहला अधिवेशन कहाँ पर हुआ पूछा जाए तो आपको याद रखना है इस परिषद का पहला जो अधिवेशन हुआ था ये अल्मोड़ा में हुआ था। अल्मोड़ा में इसका पहला अधिवेशन हुआ था, 5 सितंबर 1917 को हुआ और इस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी जयदत्त जोशी ने। कुमाऊं परिषद का जो दूसरा अधिवेशन हुआ था ये आपका कहाँ पर हुआ था? हल्द्वानी में हुआ था। कब हुआ? वर्ष 1918 में हुआ और तारादत्त गैरोला ने इस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। थर्ड अधिवेशन जो हुआ था इसका थर्ड अधिवेशन वर्ष 1919 में हुआ था। कहाँ पर? कोटद्वार में। कोटद्वार में इसका थर्ड अधिवेशन हुआ था। बद्रीदत्त जोशी द्वारा इस अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गेंदवा मेला निम्न में से किस गांव से संबंधित है? तो देखिए गेंदवा मेला संबंधित है किस गांव से? नेटवाड़ गांव से। ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। गेंदवा मेला किस जनपद में आयोजित किया जाता है? इस तरीके से अगर पूछ लिया जाए तो आपको याद रखना है ये जो जनपद है ये है आपका उत्तरकाशी जनपद। उत्तरकाशी जनपद के नेटवाड़ गांव में इस मेले का आयोजन किया जाता है। मकर संक्रांति के अवसर पर यह मेला लगता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चमोली जनपद में वन पंचायतों का गठन किस वर्ष किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखिए, चमोली जनपद में वन पंचायतों का गठन किया गया था वर्ष 1932 में। और वहीं आप लोगों से पूछ लिया जाए कि उत्तराखंड में वन पंचायतों का ऑफिशियली गठन कब हुआ था, तो वन पंचायतों का ऑफिशियली गठन हुआ था उत्तराखंड राज्य में वर्ष 1931 में, और चमोली जनपद में जस्ट एक साल बाद कर दिया गया था। इसको भी आप याद रखेंगे। और देखिए, इस क्वेश्चन से रिलेट करके कुछ और क्वेश्चन भी हो सके पूछ लिया जाए तो आप ध्यान रखेंगे। उत्तराखंड वन विभाग का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर स्थित है? देहरादून में। देहरादून में उत्तराखंड वन विभाग का हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय है। और वन संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ था पूछ लिया जा सकता है, तो आप सभी को पता रहना चाहिए वर्ष 1990 में वन संरक्षण अधिनियम पारित किया गया। स्वतंत्र भारत की पहली राष्ट्रीय वन नीति कब जारी हुई थी? इसका आंसर आप सभी लोग बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगला क्वेश्चन है, भारत में जल प्रदूषण नियंत्रण कानून कब लागू हुआ? तो देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी आपका। भारत में जल प्रदूषण नियंत्रण कानून लागू हुआ था, कब हुआ था? 1974 में, यानी कि ऑप्शन फोर्थ बिल्कुल राइट आंसर है। भारत सरकार ने जल संसाधनों की सुरक्षा के लिए जल यानी प्रदूषण रोकथाम और नियंत्रण अधिनियम 1974 पारित किया और इस अधिनियम का मुख्य उद्देश्य जल निकायों को स्वच्छ बनाए रखना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चित्रकला की गांधार शैली का सूत्रपात किसके द्वारा किया गया? तो देखिए, चित्रकला की गांधार शैली का सूत्रपात किया गया महायान संप्रदाय के द्वारा। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देखिए, चित्रकला की जो गांधार शैली है इसका सूत्रपात कुषाण काल में, किस काल में पूछ लिया जाए तो कुषाण काल में महायान संप्रदाय द्वारा किया गया। गांधार कला की विषय वस्तु तथा शैली यूनानी रोमन थी, यूनानी रोमन थी। गांधार कला की विषय वस्तु तथा शैली जो थी ये यूनानी रोमन थी, इसलिए गांधार शैली को ग्रीक रोमन या हिंदू यूनानी कला भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय मौसम विज्ञान विभाग स्थापित है। देखिए, भारतीय मौसम विज्ञान विभाग कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो करेक्ट आपका नई दिल्ली में, ऑप्शन थर्ड बिल्कुल राइट आंसर है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग भारत सरकार के विज्ञान मंत्रालय के अंतर्गत मौसम विज्ञान प्रेक्षण, मौसम पूर्वानुमान और भूकंप विज्ञान का कार्यभार संभालने वाली सर्वप्रमुख एजेंसी है और इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली यानी नई दिल्ली में। और इस विभाग द्वारा भारत से लेकर अंटार्कटिका भर में सैकड़ों प्रेक्षण स्टेशन चलाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? देखिए राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस आपके 24 अप्रैल को मनाया जाता है। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। पंचायती राज का मतलब स्वशासन से है यहाँ पे। और देखिए यह व्यवस्था शासन के विकेंद्रीकरण के तहत की गई है। पंचायती राज व्यवस्था जो है ये शासन के विकेंद्रीकरण के तहत की गई है। पंचायती राज संस्था को भारत के सबसे पुराने शासी निकायों में माना जाता है और हर साल सत्ता के विकेंद्रीकरण के ऐतिहासिक क्षण को यादगार बनाने के लिए भारत 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाता है। अगला क्वेश्चन है आपका, कुमाऊं कुमुद समाचार पत्र का प्रकाशन किस वर्ष आरंभ हुआ? कुमाऊं कुमुद समाचार पत्र का प्रकाशन आरंभ हुआ वर्ष 1922 में। ऑप्शन सेकंड बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए अल्मोड़ा जनपद से, अल्मोड़ा से वर्ष 1922 ईस्वी में जिला समाचार नाम से समाचार पत्र निकाला गया, जो वर्ष 1925 ईस्वी में कुमाऊं कुमुद नाम से निकलने लगा। और इस पत्र का संपादन किसने किया पूछ लिया जाए तो कुमाऊं कुमुद समाचार पत्र का संपादन किया था पूर्णचंद ने। पूर्णचंद द्वारा इसका संपादन किया गया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कृषि उत्पादन विपणन बोर्ड का गठन किस वर्ष किया गया? देखिए कृषि उत्पादन विपणन बोर्ड का गठन किया गया था वर्ष 2000 में। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से किस व्यक्ति को तराई का विश्वकर्मा कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए तराई का विश्वकर्मा कहा जाता है इनमें से हेनरी रैमजे को। ऑप्शन थर्ड बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए रैमजे को कुमाऊं का बेताज बादशाह भी कहा जाता है और हेनरी रैमजे 1856 से अठारह सौ चौरासी तक कुमाऊं कमिश्नर पद पर रहे और ये कुमाऊं के सिक्स्थवें कमिश्नर थे, सिक्स्थवें नंबर के ये कमिश्नर थे कुमाऊं के। और मूल रूप से कहाँ के निवासी थे पूछ लिया जा सकता है, तो मूल रूप से ये स्कॉटलैंड के थे। अगला क्वेश्चन है आपका, नंद सतसी मेला किस जनपद में लगता है? नंद शतशी मेले का आयोजन किया जाता है नैनीताल में। अगला देखेंगे, प्रसिद्ध शेरगढ़ दुर्ग की स्थापना किसने की थी? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो देखिए प्रसिद्ध शेरगढ़ दुर्ग की स्थापना की थी किसने? माधो सिंह ने। माधो सिंह भंडारी ने इसकी स्थापना की थी। माधो सिंह भंडारी जो थे ये महीपति शाह के सेनापति थे और माधो सिंह को क्या कहा जाता है? गर्वभंजक कहा जाता है। गर्व भंजक कहा जाता है माधो सिंह भंडारी को। माधो सिंह ने मलेथा की गोल का निर्माण किया था और मलेथा की गोल छेड़ाधार पहाड़ी पर बनाई और चकमा नदी या फिर डांगर नदी से पानी निकाला गया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, तेरहवीं शताब्दी में राजस्थान के माउंट आबू में प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर किसने बनवाया था? तो देखिए तेरहवीं शताब्दी में राजस्थान के माउंट आबू में दिलवाड़ा मंदिर बनवाया गया था और ये मंदिर बनवाया गया था इनमें से किसके द्वारा? दिए गए ऑप्शन में आपका करेक्ट आंसर है तेजपाल। देखिए दिलवाड़ा मंदिर बारह सौ सैंतीस ईस्वी में वास्तुपाल, वास्तुपाल इसके अलावा तेजपाल। तो इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा, अगर आपके दिए गए ऑप्शन में वास्तुपाल और तेजपाल दोनों होते हैं तो आप दोनों करेक्ट करेंगे, यानी कि वास्तुपाल और तेजपाल ये दो भाई थे, तो इन दो भाइयों द्वारा यह मंदिर बनवाया गया और यह मंदिर राजस्थान के सिरोही जिले के माउंट आबू नामक नगर में स्थित है। और देखिए इन मंदिरों का निर्माण ग्यारहवीं और तेरहवीं शताब्दी के बीच हुआ। इन मंदिरों का संबंध किस धर्म से है? दिलवाड़ा मंदिर का संबंध किस धर्म से है पूछ लिया जा सकता है। तो देखिए जैन धर्म से इसका संबंध है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से किस लोक नृत्य को गागर लोटी गरबा के नाम से भी जाना जाता है? तो देखिए गागर लोटी गरबा के नाम से भी जाना जाता है पनिहारी नृत्य को। ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे आपका राइट आंसर है। पनिहारी जो है ये राजस्थान राज्य का, राजस्थान राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है और ये नृत्य कालबेलिया जाति के स्त्री पुरुषों द्वारा किया जाता है। ध्यान दीजिएगा, कालबेलिया जाति के स्त्री पुरुष यह नृत्य करते हैं। पनिहारी नृत्य प्रसिद्ध घूमर नृत्य के समान होता है और इस नृत्य में महिलाएं सिर पर मिट्टी के घड़े रखकर हाथों एवं पैरों के संचालन के साथ नृत्य करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आप लोगों ने चैनल अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, मटकी किस राज्य का नृत्य प्रारूप है? तो देखिए मटकी ये मध्य प्रदेश राज्य का नृत्य प्रारूप है। ऑप्शन फोर्थ बिल्कुल राइट आंसर है। मटकी मध्य प्रदेश राज्य का एक लोक नृत्य है। मध्य प्रदेश जो है ये भारत का दूसरा सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल के अनुसार और लोकसभा की एसटी सीट सर्वाधिक रिजर्व है यहाँ पर। मध्य प्रदेश राज्य में कितनी सीटें पूछ ली जाएं तो छः सीटें यहाँ पर एसटी के लिए रिजर्व है, सर्वाधिक रिजर्व सीट है यहाँ पे। और एससी की अगर हम बात करते हैं तो एससी के लिए सर्वाधिक रिजर्व सीट किस राज्य में है पूछ लिया जाए तो उत्तर प्रदेश राज्य में एससी के लिए सर्वाधिक रिजर्व सीट है और कितनी है यहाँ पे उत्तर प्रदेश राज्य में सत्रह सीटें एससी के लिए रिजर्व हैं। और केरल का शास्त्रीय नृत्य यानी कि क्लासिकल डांस कौन सा है पूछ लिया जाए तो कथकली और मोहिनीअट्टम, इनका संबंध है केरला से, इनको ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत का प्रथम उपग्रह आर्यभट्ट कब छोड़ा गया? तो देखिए भारत का प्रथम उपग्रह है आर्यभट्ट और इसे छोड़ा गया था वर्ष 1975 में, तो ऑप्शन सेकंड बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखेंगे, राजगढ़ी को ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाने वाला पंवार शासक था। राजगढ़ी को ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाने वाला पंवार शासक था पृथ्वीपति शाह। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा। पृथ्वीपति शाह जो है इन्होंने राजगढ़ी को ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाई और वहाँ का राजा किसको बनाया था? दिलीप शाह को। दिलीप शाह को वहाँ का राजा बनाया गया था राजगढ़ी का। पृथ्वीपति शाह गद्दी पर कब बैठे थे ये भी पूछा जा सकता है। तो देखिए जब ये गद्दी पर बैठते हैं तो उस समय इनकी आयु सात वर्ष की थी और वर्ष 1640 ईस्वी में इनका राज्य अभिषेक हुआ था। और इनकी संरक्षिका कौन थी पूछ लिया जाए तो महारानी कर्णावती इनकी संरक्षिका थी। पृथ्वीपति शाह ने देहरादून में एक शहर बसाया था जिसका नाम था पृथ्वीपुर। पृथ्वीपुर नामक शहर किसने बसाया था? पृथ्वीपति शाह ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड में सौभाग्यवती योजना का संबंध है। उत्तराखंड राज्य में सौभाग्यवती योजना का जो संबंध है ये महिलाओं से है। ऑप्शन सेकंड बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, नंदा राजजात में किस चंद राजा ने छतोली भेजी थी? तो देखिए नंदा राजजात यात्रा में छतोली भेजने वाले चंद राजा थे बाज बहादुर चंद। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर है। नंदा देवी राजात यात्रा में सबसे आगे चार सिंगों वाला मेंढा यानी कि खाड़ू और पीछे छतोली के लिए लोग चलते हैं और ये छतोली रिंगाल से बनी होती है और इस यात्रा को हिमालय का महाकुंभ भी कहा जाता है। नंदा राजात यात्रा जो है इसे हिमालय का महाकुंभ कहा जाता है। फोर्टी वनवा क्वेश्चन है आपका, देशभक्त प्रेस की स्थापना किसने की थी? देखिए देशभक्त प्रेस की स्थापना की थी बद्रीदत्त पांडे ने। ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए बद्रीदत्त पांडे का जो जन्म हुआ था ये कब हुआ था? 1882 में हुआ था। 15 फरवरी 1882 को कनखल हरिद्वार में इनका जन्म हुआ था और इनका मूल निवास एवं शिक्षा स्थल जो था वो अल्मोड़ा था। ये भी आप ध्यान रख लीजिए, मूल निवास एवं शिक्षा स्थल पूछ लिया जाता है तो अल्मोड़ा इनका मूल निवास एवं शिक्षा स्थल था।
बद्रीदत्त पांडे जो हैं ये अल्मोड़ा से प्रकाशित होने वाले अल्मोड़ा अखबार के संपादक भी बने थे। कब बने थे, कौन सा ये ईयर था, ये भी पूछ लिया जा सकता है। तो वर्ष 1913 में ये अल्मोड़ा से प्रकाशित होने वाले अल्मोड़ा अखबार के संपादक बने थे। अल्मोड़ा अखबार जो था ये वर्ष 1918 ईस्वी में तत्कालीन डिप्टी कमिश्नर ने प्रतिबंधित कर दिया था, यानी कि ये बंद कर दिया गया था। इसके बाद इन्होंने अल्मोड़ा से शक्ति साप्ताहिक पत्र का प्रकाशन शुरू किया। और देखिए बद्रीदत्त पांडे जो हैं इन्हें कुर्मांचल केसरी कहा जाता है, यानी कि कुर्मांचल केसरी के नाम से कौन जाना जाता है, अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए तो आपको याद रखना है बद्रीदत्त पांडे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राज्य में किस पंच केदार को जटा मौलेश्वर कहा जाता है? तो देखिए कौन सा ये पंच केदार है जिसे जटा मौलेश्वर कहा जाता है, बताना है। तो जिन लोगों को आंसर आ रहा है आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं। देखिए दिए गए ऑप्शन में आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा कल्पेश्वर नाथ। ऑप्शन सेकंड बिल्कुल राइट आंसर है। कल्पेश्वर नाथ आपका किस जिले में स्थित है? चमोली जिले में स्थित पंचम केदार है। पंच केदारों में ये पंचम केदार है और यहाँ पर भगवान शिव की जटाओं की पूजा होती है। और कल्पेश्वर नाथ के जो कपाट है ये पूरे वर्ष खुले रहते हैं और यह एकमात्र केदार है जहाँ स्थानीय लोग पुजारी होते हैं। और इस मंदिर का निर्माण पांडवों द्वारा किया गया तथा यह मंदिर किस शैली में निर्मित किया गया है ये भी पूछ लिया जा सकता है। तो यह मंदिर निर्मित किया गया है नागर शैली में। नागर इस मंदिर की शैली है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, टिक्कर धार्मिक परंपरा किस जनजाति से संबंधित है? देखिए टिक्कर धार्मिक परंपरा जो है ये संबंधित है बोक्सा जनजाति से। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देखिए काशीपुर की चामुंडा देवी बोक्सा लोगों की सबसे बड़ी देवी है, ये आपको याद रखना है। काशीपुर में चामुंडा देवी का मंदिर है तो ये बोक्सा लोगों की सबसे बड़ी देवी मानी जाती है चामुंडा देवी। और बुक्सार के बोक्सा किस देवता की पूजा करते हैं ये भी पूछ लिया जा सकता है। तो बुक्सार के जो बोक्सा हैं ये साकरिया देवता की पूजा करते हैं, साकरिया देवता की पूजा करते हैं बोक्सार के बोक्सा लोग। और साकरिया देवता को ग्राम देवता भी कहा जाता है। इसके अलावा चैती जो है, चैती ये बोक्सा जनजाति का प्रमुख त्योहार है। तो आप लोगों से पूछ लिया जाए टिक्कर धार्मिक परंपरा किस जनजाति से संबंधित है? बोक्सा जनजाति, आप सभी लोग याद रखिएगा।
आप सभी को यहाँ पे इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स भी क्लियर करा दिए जाते हैं, तो आप इन क्लासेस को देखने के लिए कॉपी और पेन लेके ज़रूर बैठा कीजिए। इन पॉइंट्स, छोटे-छोटे जो पॉइंट्स हैं, इन पॉइंट्स से भी बहुत क्वेश्चन बनते हैं, तो आप सभी लोग इन्हें नोट डाउन जरूर कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वीर केसरी प्रसिद्ध रचना के रचनाकार कौन हैं? देखिए वीर केसरी प्रसिद्ध रचना के रचनाकार हैं पंडित शिवराम। ऑप्शन थर्ड बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए कविता के क्षेत्र में प्रतिष्ठा रखने वाले आशु कवि पंडित शिवराम जौनसार के प्रथम कवि हैं। जौनसार के प्रथम कवि कौन है बताइए, पूछ लिया जा सकता है ना, तो आपको याद रखना है जौनसार के प्रथम कवि हैं पंडित शिवराम। और देखिए इनकी प्रसिद्ध रचना वीर केसरी चंद जो है, इनकी रचना है वीर केसरी चंद, जो कि जौनसार भाबर में बहुत प्रसिद्ध है। तो वीर केसरी चंद प्रसिद्ध रचना के रचनाकार कौन है? पंडित शिवराम। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उकाई बांध परियोजना किस राज्य में स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उकाई बांध परियोजना स्थित है आपके गुजरात राज्य में। ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देखिए उकाई बांध परियोजना गुजरात राज्य के उकाई गांव में स्थित है, उकाई नामक गांव में स्थित है। और यह परियोजना किस नदी पर बनाई गई है पूछ लिया जाए तो आपको याद रखना है ताप्ती नदी पर यह परियोजना बनाई गई है। और देखिए इसके अलावा आप लोगों से पूछ लिया जा सकता है कि भाखड़ा नांगल जो बांध है ये किस नदी पर स्थित है, या इसके अलावा इससे रिलेट करके नागार्जुन सागर बांध पूछ लिया जा सकता है, पंडोह बांध पूछ लिया जा सकता है। तो भाखड़ा बांध जो है ये सतलुज नदी पर है, नागार्जुन सागर बांध है आपके कृष्णा नदी पर, और पंडोह बांध है व्यास नदी पर। ये भी आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, विख्यात सोमनाथ मंदिर किसने नष्ट किया था? देखिए विख्यात सोमनाथ मंदिर को नष्ट किया था सुल्तान महमूद ने। तो ऑप्शन सेकंड बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। देखिए सोमनाथ मंदिर किस राज्य में लोकेटेड है? गुजरात राज्य में। सोमनाथ मंदिर गुजरात राज्य में स्थित एक अत्यंत प्राचीन व ऐतिहासिक शिव मंदिर है और यह मंदिर हिंदू धर्म के उत्थान पतन के इतिहास का प्रतीक रहा है। सोमनाथ मंदिर की व्यवस्था और संचालन का कार्य सोमनाथ ट्रस्ट के अधीन है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इलाहाबाद स्तंभ के शिलालेख के विषय वस्तु की रचना की थी। इलाहाबाद स्तंभ के शिलालेख की विषय वस्तु की रचना की थी हरिसेन ने। ऑप्शन सेकंड बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए इलाहाबाद स्तंभ अभिलेख या इलाहाबाद प्रशस्ति भी इसे कहा जाता है। तो इलाहाबाद स्तंभ अभिलेख या इलाहाबाद प्रशस्ति गुप्त साम्राज्य के सबसे महत्वपूर्ण शिलालेख साक्ष्यों में से एक है। ये किस साम्राज्य से संबंधित है पूछ लिया जाए तो गुप्त साम्राज्य से ये स्तंभ या प्रशस्ति संबंधित है। समुद्रगुप्त के मंत्री और दरबारी कवि हरिसेन द्वारा इसकी रचना की गई थी। समुद्रगुप्त के मंत्री और दरबारी कवि थे हरिसेन, तो हरिसेन द्वारा इसकी रचना की गई थी। इसके अलावा देखिए इस स्तंभ के शिलालेख में समुद्रगुप्त की उपलब्धियों का वर्णन है। इस स्तंभ की लेख की प्रारंभिक पंक्तियां पद्यात्मक तथा बाद की जो पंक्तियां हैं ये गद्यात्मक है और यह संस्कृत की चंपू शैली का संस्कृत की चंपू शैली का सुंदर उदाहरण है। इस लेख को समुद्रगुप्त द्वारा 370 ईस्वी में कौशाम्बी से लाए गए अशोक स्तंभ पर खुदवाया गया। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इंडियन मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई? देखिए इंडियन मुस्लिम लीग की स्थापना की गई थी वर्ष 1906 में। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर है। इंडियन मुस्लिम लीग सामान्य तौर पर मुस्लिम लीग नाम से मशहूर भारत की एक राजनीतिक पार्टी है जिसे भारतीय चुनाव आयोग ने केरल राज्य के दल के रूप में मान्यता दे रखी है और इसके संस्थापकों में आगा खां, नवाब सलीमुल्लाह और नवाब मोहन सिंह उल मुल्क प्रमुख थे, जिन्होंने वर्ष 1906 में इसकी स्थापना की थी। मुस्लिम लीग की स्थापना का प्रमुख उद्देश्य ब्रिटिश सरकार के प्रति मुसलमानों की प्रतिष्ठा बढ़ाना, मुसलमानों के राजनीतिक अधिकारों की रक्षा करना तथा कांग्रेस के प्रति मुसलमानों में घृणा उत्पन्न करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत चीन के मध्य सीमा रेखा क्या कहलाती है? देखिए भारत चीन के मध्य सीमा रेखा कहलाती है आपकी मैकमोहन रेखा। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। मैकमोहन रेखा भारत और तिब्बत के बीच सीमा रेखा है और ये वर्ष 1914 ईस्वी में भारत की तत्कालीन ब्रिटिश सरकार और तिब्बत के बीच शिमला समझौते के तहत अस्तित्व में आई। वर्ष 1914 के बाद से अगले कई वर्षों तक इस सीमा रेखा का अस्तित्व कई अन्य विवादों के कारण कहीं छुप सा गया था, लेकिन वर्ष 1935 में ओलक कीरो नामक एक अंग्रेज प्रशासनिक अधिकारी ने तत्कालीन अंग्रेजी सरकार से इसे आधिकारिक तौर पर लागू करने का अनुरोध किया और वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में भारतीय सर्वेक्षण विभाग के एक मानचित्र में मैकमोहन रेखा को आधिकारिक भारतीय सीमा के रूप में दिखाया गया था। बात करते हैं रेडक्लिफ रेखा की, तो रेडक्लिफ रेखा 17 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत विभाजन के बाद भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा रेखा बन गई और इसके अलावा डुरंड रेखा जो है ये अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रकार के गीतों को स्वयंवर प्रथा माना जाता है? देखिए, स्वयंवर प्रथा माना जाता है दूड़ा गीत को। ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे आपका राइट आंसर है। ठुलखेत गीत की अगर बात करें तो ठुलखेत गीत ये कुमाऊं में पुरुषों द्वारा कृष्ण जन्माष्टमी के अवसर पर गाया जाने वाला गीत है। इसके अलावा आपका छोड़ा गीत कुमाऊं में गाए जाने वाला समूह नृत्य गीत है। छोपती जो है ये संयोग श्रृंगार प्रधान गीत है जो जौनपुर में गाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, विष्णु प्रयाग जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है? विष्णु प्रयाग जल विद्युत परियोजना ये स्थित है आपके अलकनंदा नदी पर। ऑप्शन सेकंड बिल्कुल राइट आंसर है। विष्णु प्रयाग जल विद्युत परियोजना चमोली जिले में स्थित है अलकनंदा नदी पर। अलकनंदा नदी पर ये 650 मेगावाट की परियोजना है और इस जल विद्युत परियोजना का निर्माण अविभाजित उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन एक प्राइवेट कंपनी के माध्यम से करा रही थी और बीच में लगभग 12 वर्षों तक धन के अभाव यानी धन की कमी के कारण इसका निर्माण कार्य रुका रहा। राज्य विभाजन के बाद निर्माण कार्य इसका पुनः शुरू किया गया। अगला क्वेश्चन है आपका, राज्य का प्रथम समाचार पत्र किस भाषा में निकला था? राज्य का प्रथम समाचार पत्र निकला था आपके अंग्रेजी भाषा में। ऑप्शन फोर्थ बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए, उत्तराखंड में प्रथम प्रकाशित होने वाला समाचार पत्र कौन सा था? द हिल्स. द हिल्स इस पत्र का नाम था और ये मसूरी से प्रकाशित होता था। और देखिए, इस पत्र की भाषा क्या थी? अंग्रेजी भाषा थी। इस पत्र का संपादन जॉन मैकनिन ने किया था। जॉन मैकनिन ने उत्तराखंड की पहले प्रिंटिंग प्रेस मसूरी में खोली थी। द हिल्स समाचार पत्र का प्रकाशन वर्ष 1850 ईस्वी में बंद हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिद्धताल किस जनपद में स्थित है? देखिए, सिद्धताल आपके चमोली में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, टिहरी में रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? टिहरी में रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना हुई थी वर्ष 1934 में। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। टिहरी में नरेंद्र शाह के समय, नरेंद्र शाह के समय वर्ष 1934 में रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना की गई। वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में टिहरी राज्य में कुष्ठ विधान पारित किया गया और टिहरी राज्य में टीका विधान कब पारित किया गया ये भी पूछ लिया जा सकता है। तो जिन लोगों को आंसर आ रहा है इसका राइट आंसर आप कमेंट करके बताइएगा, टिहरी राज्य में टीका विधान कब पारित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वज उत्सव किस जनपद में मनाया जाता है? देखिए ध्वज उत्सव मनाया जाता है आपके कहाँ पर? देहरादून में। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हीरामणि ग्लेशियर किस जनपद में स्थित है? हीरामणि ग्लेशियर आपके है कहाँ पर? पिथौरागढ़ में। ऑप्शन सेकंड बिल्कुल राइट आंसर है। इसके अलावा देखिए रालम ग्लेशियर, इसके अलावा पिनौरा नामक ग्लेशियर, ये दोनों ग्लेशियर भी आपके कहाँ पर हैं? पिथौरागढ़ में स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओंकारेश्वर बांध किस नदी पर है? देखिए ओंकारेश्वर बांध है आपके नर्मदा नदी पर। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ओंकारेश्वर बांध नर्मदा नदी पर खंडवा के पास मानधाता में निर्मित बांध है और इस बांध से थोड़े ही आगे ओंकारेश्वर मंदिर है। इसका निर्माण सिंचाई के लिए वर्ष 2003 से वर्ष 2007 के मध्य किया गया था और इस बांध से संबद्ध 520 मेगावाट क्षमता का एक जल विद्युत संयंत्र भी है जो बांध के आधार पर स्थित है। और इसके अलावा यह बांध मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। इस पॉइंट को भी आप सभी लोग याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, गिर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? गिर राष्ट्रीय उद्यान है आपके गुजरात राज्य में। गिर राष्ट्रीय उद्यान भारत के गुजरात राज्य में स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान एवं प्राणी वन्य प्राणी अभ्यारण्य है जो एशिया में सिंहों का एकमात्र निवास स्थान होने के कारण जाना जाता है। गिर अभ्यारण्य 1424 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है, जिसमें दो सौ छप्पन वर्ग किलोमीटर राष्ट्रीय उद्यान और ग्यारह सौ तिरपन वर्ग किलोमीटर वन्य प्राणियों के लिए आरक्षित अभ्यारण्य विस्तार है। और इसके अलावा इसके पास में ही मितियाला वन्य जीव अभ्यारण्य है जो कि अठारह दशमलव दो दो किलोमीटर में फैला हुआ है। अगला क्वेश्चन है आपका, बंगाल का पहला गवर्नर कौन था? देखिए बंगाल का पहला गवर्नर था क्लाइव। ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। और वहीं आप लोगों से पूछ लिया जाए बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था, तो बंगाल का पहला गवर्नर जनरल था वॉरेन हेस्टिंग्स। भारत का पहला गवर्नर जनरल पूछ लिया जाए तो लॉर्ड विलियम बेंटिक जो था ये भारत का पहला गवर्नर जनरल था। और स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था? माउंटबेटन। अगला क्वेश्चन है, हिल साइड सेफ्टी कमेटी का गठन कब किया गया था? हिल साइड सेफ्टी कमेटी जो है इसका गठन कब किया गया था? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर 1867 में।
वर्ष अठारह सौ सड़सठ में हिल साइड सेफ्टी कमेटी का गठन किया गया था। किसके द्वारा किया गया? अगर आपको आंसर आता है तो आप कमेंट करके बताएं कमेंट सेक्शन में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में देहरादून से शुरू हुआ समाचार पत्र निम्न में से कौन सा है? तो देखिए वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में देहरादून से शुरू हुआ समाचार पत्र है इनमें से युगवाणी, ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में देहरादून से युगवाणी का प्रकाशन हुआ और टिहरी राज्य प्रजा मंडल के बारे में लिखने के कारण इसे रियासती पत्र भी कहा गया। ये ध्यान रखेंगे, इसे रियासती पत्र भी कहा गया। और इस पत्र का संपादन किसने किया ये भी आप लोगों से पूछा जा सकता है। इस पत्र का संपादन भगवती प्रसाद पांथरी और आचार्य गोपेश्वर कोठियाल ने किया था। नोट डाउन कर लीजिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बात करते हैं कर्मभूमि पत्र की, तो कर्मभूमि का जो प्रकाशन होता है वो कहाँ से होता है? लैंसडाउन से। लैंस डाउन से इस पत्र का प्रकाशन हुआ और शक्ति समाचार पत्र का प्रकाशन हुआ अल्मोड़ा से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड में जल संसाधन प्रबंधन पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो देखिए उत्तराखंड में जल संसाधन प्रबंधन पुस्तक के लेखक हैं doctor Bhagwati Prasad Purohit. Option second इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कुमाऊं की राजनीति का कौटिल्य किससे कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखिए कुमाऊं की राजनीति का कौटिल्य कहा जाता है किसे? शिवदत्त जोशी को। ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मोनाशाही तिमासा मुद्रा किस शासक के शासनकाल में बनी थी? देखिए मोनाशाही तिमासा मुद्रा ये बनी थी प्रदीप शाह के शासनकाल में। ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए प्रदीप शाह की संरक्षिका कौन थी पूछ लिया जा सकता है, तो नोट कर लीजिएगा कनक देई। कनक देई इनकी संरक्षिका थी। प्रदीप शाह ने दून की राजधानी नवादा से हटाकर धामूवाला में स्थापित की। इसके अलावा प्रदीप शाह के समय कुमाऊं पर 1743 में रोहिला आक्रमण हुआ, जिसका नेतृत्व अली मोहम्मद ने किया था। प्रदीप शाह का शासनकाल चंद एवं पंवार वंश की मित्रता के लिए भी जाना जाता है। इसके अलावा आप कमेंट करके बताइएगा कि प्रदीप शाह का दरबारी कवि कौन था। अगर आप लोगों को आंसर आ रहा है तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोरखा शासनकाल में भाबर में पहाड़ी पशुचारकों द्वारा वसूला जाने वाला कर था। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गोरखा शासनकाल में भाबर में पहाड़ी पशुचारकों द्वारा वसूला जाने वाला कर था, इनमें से दोनिया कर। ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे आपका राइट आंसर है। इसके अलावा देखिए मौकर, सायर और टीका भेंट ये भी गोरखा शासनकाल में लगाए गए कर थे। टीका भेंट की बात करें तो ये शादी विवाह के समय लगाया गया कर था।
शायर जो है ये सीमा व चुंगी कर था। इसके अलावा मौकर प्रति परिवार लगता था और चंद शासनकाल में चंद राजाओं द्वारा भी यह कर लगाया गया था। कौन सा कर? मौकर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हिमाचल के किन्नौर व हर्षिल घाटी को कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो देखिए हिमाचल में है आपका किन्नौर और हर्षिल घाटी है आपके उत्तराखंड में। तो हिमाचल के किन्नौर व उत्तराखंड के हर्षिल घाटी को कौन सा दर्रा इनमें से जोड़ता है ये बताना है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा जमखाजा दर्रा। ये जो दर्रा है ये जमखाजा नाम का दर्रा है जो कि किन्नौर व हर्षिल घाटी को जोड़ता है। बरासू दर्रे की बात करें तो हरकीदून व किन्नौर घाटी को जोड़ने वाला ये दर्रा है बरासू दर्रा। हरकीदून व किन्नौर घाटी के बीच प्राचीन व्यापार मार्ग था ये बरासू। और श्रृंगकंठ की अगर हम बात करते हैं तो श्रृंगकंठ हिमाचल व उत्तरकाशी के बीच स्थित दर्रा है। उत्तरकाशी व हिमाचल के बीच स्थित दर्रा है श्रृंगकंठ दर्रा, जबकि कालिंदी दर्रा जो है ये उत्तरकाशी व चमोली के बीच स्थित है। और देखिए हर्षिल की अगर हम बात करते हैं तो हर्षिल उत्तरकाशी जिले में एक प्रमुख पर्यटक स्थल है। हर्षिल को भारत का मिनी स्विट्जरलैंड कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, नैनीताल नगर पालिका के प्रथम भारतीय अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका मोहनलाल शाह। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, गढ़वाली फिल्म घर जमे किस वर्ष रिलीज हुई थी? तो देखिए गढ़वाली फिल्म है घर जमे और ये रिलीज हुई थी किस वर्ष? वर्ष 1886 में, यानी कि ऑप्शन फोर्थ यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्रसिद्ध बिस्सू मेला मनाया जाता है। प्रसिद्ध बिस्सू मेले का जो आयोजन है ये कहाँ पर किया जाता है? दिए गए ऑप्शन में आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा जौनसार भाबर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गढ़वाल क्वीन के नाम से किस पर्वत को जाना जाता है? देखिए गढ़वाल क्वीन के नाम से जाना जाता है नीलकंठ पर्वत को। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर है। नीलकंठ पर्वत आपके कहाँ पर स्थित है? चमोली में स्थित है, जिसकी ऊंचाई की अगर हम बात करते हैं तो छः हज़ार पाँच सौ सतानवे मीटर इसकी हाइट है। नंदा घुंघटी जो है ये आपके कहाँ पर स्थित है? ये भी आपके चमोली में ही स्थित है। नंदा घुंघटी, इसकी हाइट है 6309 मीटर।
इसके अलावा नंदा देवी पर्वत भी आपके चमोली में है। गौरी पर्वत भी आपके कहाँ पर स्थित है? ये भी चमोली में ही स्थित है। नंदा देवी पर्वत की हाइट 7817 मीटर है। नोट डाउन कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। नंदा देवी जो है ये राज्य की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है और इसकी हाइट 7817 मीटर है। जबकि गौरी पर्वत की बात करते हैं तो 6250 मीटर इस पर्वत की हाइट है जो कि चमोली जनपद में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत की पहली जनगणना के समय भारत के वायसराय कौन थे? तो देखिए, भारत की पहली जनगणना के समय भारत के वायसराय थे लॉर्ड मेयो। ऑप्शन फोर्थ यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, गोरान घाट दर्रा किस राज्य में स्थित है? देखिए, गोरान घाट दर्रा है आपके कहाँ पर? राजस्थान राज्य में। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट आंसर है। गोरान घाट दर्रा राजस्थान राज्य में स्थित है और यह राजस्थान के सिरोही, राजस्थान के सिरोही और जालोर शहर को उदयपुर शहर से जोड़ता है और यह समुद्र तल से 1200 मीटर ऊपर है तथा माउंट आबू के दक्षिण में अरावली के पहाड़ी में स्थित है तथा गुरु शिखर को माउंट आबू से अलग करता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अजंता की गुफाएं कहाँ स्थित है? देखिए, अजंता की जो गुफाएं हैं ये हैं आपके औरंगाबाद में। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर है। अजंता गुफा महाराष्ट्र राज्य में स्थित है और इन्हें तकरीबन 29 चट्टानों को काटकर बनाया गया है और ये बौद्ध स्मारक गुफाएं हैं जो द्वितीय शताब्दी ईस्वी पूर्व के हैं। यहाँ बौद्ध धर्म से संबंधित चित्रण एवं शिल्पकारी के उत्कृष्ट नमूने मिलते हैं और ये गुफाएं अजंता नामक गांव के पास ही स्थित हैं जो कि महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में हैं। अजंता गुफाएं वर्ष उन्नीस सौ तिरासी से यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल घोषित किए गए हैं। ये ध्यान रखेंगे, यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल में ये शामिल हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पाल वंश की स्थापना किसने की थी? देखिए, पाल वंश की जो स्थापना है ये गोपाल द्वारा की गई। ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। पाल वंश की स्थापना बौद्ध धर्म के अनुयायी, बौद्ध धर्म के अनुयायी गोपाल ने की थी। और बात करते हैं धर्मपाल की, तो गोपाल का पुत्र था धर्मपाल जिसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की तथा नालंदा विश्वविद्यालय का जीर्णोद्धार कराया। देवपाल की बात करते हैं तो देवपाल पाल वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था और इसने उड़ीसा व असम को जीता तथा प्रतिहार राजा भोज व राष्ट्रकूट राजा अमोघ वर्ष को हराया था। और देखिए, देवपाल के बाद महिपाल शासक बना और इसको राजेंद्र चोल ने आक्रमण कर पराजित कर लिया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, त्रिवेणी नहर निम्न में से किस नदी से जुड़ी हुई है? तो देखिए, काफ़ी महत्वपूर्ण आपका ये क्वेश्चन है। त्रिवेणी नहर किस नदी से जुड़ी हुई है ये बताना है। तो दिए गए ऑप्शन में करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका गंडक नदी। ऑप्शन सेकंड बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य साम्राज्य में सर्वप्रथम किस शासक की राजधानी पाटलिपुत्र थी? तो देखिए, करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे चंद्रगुप्त मौर्य की। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए, चंद्रगुप्त मौर्य चाणक्य की सहायता से अंतिम नंदवंशी शासक धनानंद को पराजित कर 25 वर्ष की आयु में मगध के सिंहासन पर आसीन हुआ और मौर्य साम्राज्य की स्थापना की। इसके अलावा देखिए, मौर्य वंश प्राचीन भारत का शक्तिशाली राजवंश था। पाटलिपुत्र की अगर हम बात करते हैं तो पाटलिपुत्र प्राचीन समय से ही भारत के प्रमुख नगरों में गिना जाता था। पाटलिपुत्र वर्तमान पटना का ही नाम था। इतिहासकार के अनुसार सम्राट अजातशत्रु के उत्तराधिकारी उदयन ने अपनी राजधानी को राजगृह से पाटलिपुत्र स्थानांतरित किया और बाद में चंद्रगुप्त मौर्य ने यहाँ साम्राज्य स्थापित कर अपनी राजधानी बनाई। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत की पहली आयरन स्टील कंपनी कहाँ स्थित है? देखिए, भारत की पहली आयरन स्टील कंपनी बतानी है कहाँ पर स्थापित है। तो दिए गए ऑप्शन में आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा जमशेदपुर। जमशेदपुर में भारत की पहली आयरन स्टील कंपनी है। तो देखिए, टाटा स्टील यानी टिस्को के नाम से जाने जाने वाली यह भारत की प्रमुख इस्पात कंपनी है। जमशेदपुर स्थित इस कारखाने की स्थापना वर्ष 1907 में की गई थी और यह दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी इस्पात कंपनी है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विश्व समुद्र दिवस कब मनाया जाता है? देखिए, विश्व समुद्र दिवस 8 जून को मनाया जाता है और वर्ष उन्नीस सौ बयानबे में कनाडा सरकार ने रियो डी जेनेरियो में पृथ्वी शिखर सम्मेलन में विश्व समुद्र दिवस के विचार का प्रथम सुझाव दिया था, जिसे 8 जून 2008 में संयुक्त राष्ट्र द्वारा आधिकारिक रूप से मान्यता दी गई। अगला क्वेश्चन देखेंगे, आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आ रहा है जल्दी से लाइक कर लें। जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए। और आप सभी लोगों को यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो फैक्ट्स बताए जा रहे हैं इन्हें आप नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। और अगर आप लोगों ने अभी भी इस क्लास को शेयर नहीं किया है जल्दी से आप लोग मिलकर शेयर कर दीजिए। देखिए, आप लोगों के लिए यहाँ पे इतनी इंपॉर्टेंट क्लासेस लाई जा रही हैं Study with Aim के द्वारा, तो आप लोग शेयर तो कर सकते हैं थोड़ा सा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय कपास अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? भारतीय कपास अनुसंधान संस्थान ये स्थित है आपके नागपुर में। ऑप्शन फोर्थ बिल्कुल राइट आंसर है। भारतीय कपास अनुसंधान संस्थान नागपुर महाराष्ट्र में स्थित है और इसकी स्थापना कब हुई पूछ लिया जाए तो 1976 याद रखेंगे, 1976 में इसकी स्थापना की गई थी और यह भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अधीन कार्यरत संस्थान है। यह संस्थान कपास के दीर्घकालिक अनुसंधान को बढ़ावा देता है। और अगला क्वेश्चन देखेंगे, Lakshmibai national institute of physical education कहाँ है? देखिए Lakshmibai national institute of physical education ये आपके ग्वालियर में है। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। Lakshmibai national institute of physical education Gwalior Bharat का एक विश्वविद्यालय है। ग्वालियर नगर के प्रथम महापौर पहाड़गढ़ के राजा पंचम सिंह की इस संस्था की स्थापना में बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका रही। इसके अलावा देखिए भारत के सर्वश्रेष्ठ शारीरिक शिक्षाविद प्रोफेसर पी एम जोसेफ इस संस्था के पहले प्रिंसिपल नियुक्त हुए। इस संस्थान का प्रारंभ विक्रम विश्वविद्यालय उज्जैन से संबद्ध महाविद्यालय के रूप में हुआ। ग्वालियर में जीवाजी विश्वविद्यालय की स्थापना के बाद वर्ष 1964 में यह उसके अंतर्गत आ गया और राष्ट्रीय महत्व को ध्यान में रखते हुए वर्ष 1973 में इसका नामकरण Lakshmibai national institute of physical education के रूप में हुआ। ये ध्यान रखेंगे, वर्ष 1973 में इसका नामकरण लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय यानी कि Lakshmibai national institute of physical education किया गया। वर्ष 1982 की बात करते हैं तो वर्ष 1982 में स्वायत्त शासी संस्था का दर्जा इसे हासिल हुआ और बाद में सितंबर उन्नीस में इसे सम विश्वविद्यालय का दर्जा प्रदान किया गया। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने 14 जनवरी 2009 को इसे पूर्ण विश्वविद्यालय का दर्जा प्रदान किया। तो ये कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट है इस संस्था के बारे में, तो इन्हें आप नोट डाउन कर लीजिए। तो 81वां क्वेश्चन है इस सीरीज का, महाभारत में त्रिप्यका किस नदी को कहा गया है? तो देखिए महाभारत में त्रिप्यका या त्रिपयका कहा गया है अलकनंदा नदी को। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए अलकनंदा राज्य में सबसे अधिक जल प्रवाह वाली नदी है। राज्य में सबसे अधिक जल प्रवाह वाली नदी है अलकनंदा नदी, जो कि चमोली के सतोपंथ शिखर के अलकापुरी बाग हिमनद से निकलती है। और अलकनंदा का दूसरा नाम क्या है पूछ लिया जाए तो इस नदी का दूसरा नाम है विष्णु गंगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट कर लीजिए।
विष्णु गंगा इसका दूसरा नाम है। अलकनंदा नदी की सतोपंथ ताल से देवप्रयाग तक की लंबाई की बात करें तो 195 किलोमीटर इसकी लंबाई है सतोपंथ ताल से देवप्रयाग तक, और देवप्रयाग में अलकनंदा में भागीरथी नदी का संगम होता है। देखिए अलकनंदा नदी की कितनी सहायक नदियां हैं पूछ लिया जाए तो अलकनंदा की पांच सहायक नदियां हैं जो गढ़वाल क्षेत्र के पांच अलग-अलग स्थानों पर अलकनंदा से मिलकर पंचप्रयाग बनाती हैं। पंचप्रयागों से भी आयोग के द्वारा अक्सर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो पंचप्रयाग कौन कौन से हैं? देखिए विष्णु प्रयाग, नंद प्रयाग, कर्ण प्रयाग, रुद्रप्रयाग व देवप्रयाग, ये आपके पंचप्रयाग हो गए। देखिए विष्णु प्रयाग की अगर हम बात करते हैं तो विष्णु प्रयाग में संगम होता है अलकनंदा के साथ इसकी सहायक नदी पश्चिमी धौली का, ये आपको याद रखना है। विष्णु प्रयाग में अलकनंदा और पश्चिमी धौली का संगम होता है। दूसरा प्रयाग है नंद प्रयाग, नंद प्रयाग में संगम होता है अलकनंदा और नंदाकिनी का। तीसरा प्रयाग है कर्ण प्रयाग, जहाँ पे संगम होता है अलकनंदा के साथ पिंडर नदी का। इसके बाद चौथा प्रयाग है आपका रुद्रप्रयाग, यहाँ पर संगम होता है अलकनंदा के साथ मंदाकिनी नदी का। और पांचवा प्रयाग है देवप्रयाग, देवप्रयाग में अलकनंदा और भागीरथी नदी का संगम होता है। तो पंच प्रयागों से भी आयोग के द्वारा क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं। इन पॉइंट्स को आप सभी लोग नोट डाउन कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हिमगिरी नव विश्वविद्यालय देहरादून की स्थापना कब हुई? तो देखिए हिमगिरी नव विश्वविद्यालय जो कि देहरादून में लोकेटेड है और इसकी स्थापना कब हुई ये बतानी है। तो दिए गए ऑप्शन में करेक्ट आंसर है आपका वर्ष 2004, ऑप्शन फोर्थ बिल्कुल करेक्ट आंसर है। हिमगिरी नव विश्वविद्यालय किससे संबंधित है? सूचना प्रौद्योगिकी से, सूचना प्रौद्योगिकी से संबंधित ये संस्थान है और यह देहरादून के सेलाकुई में स्थित है। इस विश्वविद्यालय की स्थापना वर्ष 2004 में हुई थी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, नोनाई मेला किस जनपद में आयोजित किया जाता है? देखिए नोनाई मेले का आयोजन किया जाता है देहरादून में। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए नोनाई मेला देहरादून के जौनसार क्षेत्र यानी कि चकराता तहसील में श्रावण माह में लगता है, ये आपको याद रखना है। जो नोनाई मेला है इसका आयोजन कहाँ पर होता है? जौनसार क्षेत्र में होता है। श्रावण माह में यह मेला लगता है और इसे जंगलों में भेड़ बकरियों को पालने वालों के नाम से मनाया जाता है। इम्पॉर्टेंट मेला है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गढ़वाल में छोटे बालकों द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? देखिए गढ़वाल में छोटे बालकों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है इनमें से घुघुती नामक नृत्य। ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड का पामीर दूधातोली श्रेणी अंग है। देखिए उत्तराखंड का पामीर किसे कहा जाता है पूछ लिया जाए तो आपको याद रखना है किसे कहा जाता है, दूधातोली श्रेणी को उत्तराखंड का पामीर कहा जाता है और ये अंग है मध्य हिमालय का। तो ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए राज्य में, उत्तराखंड राज्य में मध्य हिमालय की ऊंचाई की बात करते हैं तो 1200 से लेकर 4500 मीटर तक राज्य में मध्य हिमालय की ऊंचाई है। और देखिए राज्य के पूर्वी छोर चंपावत से लेकर पश्चिमी छोर देहरादून तक नौ जिलों में मध्य हिमालय श्रेणी फैली हुई है। मसूरी, देवबन, रानीखेत, दूधातोली, बिनसर व द्रोणगिरी ये मध्य हिमालय की श्रेणियां हैं। कौन कौन सी श्रेणियां हैं? देखिए मध्य हिमालय की पता रहनी चाहिए आप लोगों को। मसूरी है, देववन है, रानीखेत है, दूधातोली है, बिनसर है और द्रोणगिरी है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पहाड़ का अंबेडकर किसे कहा जाता है? देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण ये आपका क्वेश्चन है। पहाड़ का अंबेडकर कहा जाता है मुंशी हरिप्रसाद को। ऑप्शन सेकंड बिल्कुल राइट आंसर है। मुंशी हरिप्रसाद टमटा जो हैं ये एक दलित सुधारक थे। दलितों को वर्ष 1911 में शिल्पकार नाम दिलाने में इनका प्रमुख योगदान रहा। कुमाऊं में वर्ष 1905 में टमटा सुधार सभा का गठन हुआ था। ये भी आपका काफ़ी महत्वपूर्ण पॉइंट है। हरिप्रसाद टमटा ने वर्ष 1945 से वर्ष उन्नीस सौ बावन तक अल्मोड़ा नगर पालिका का अध्यक्ष पद संभाला। ये आपको याद रखना है। हरिप्रसाद टमटा वर्ष 1945 से वर्ष उन्नीस सौ बावन तक अल्मोड़ा नगर पालिका के अध्यक्ष पद पर रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड में नैलेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? देखिए उत्तराखंड राज्य में नैलेश्वर मंदिर है आपके रुद्रप्रयाग में। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर है। नैलेश्वर मंदिर जो है ये रुद्रप्रयाग जनपद के खवाड़ा में स्थित है। खवाड़ा नामक स्थान पर स्थित है नैलेश्वर मंदिर रुद्रप्रयाग में। अगला क्वेश्चन है, वर्ष अठारह सौ सड़सठ में हिल साइड सेफ्टी कमेटी का गठन किस जनपद में हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए वर्ष अठारह सौ सड़सठ में हिल साइड सेफ्टी कमेटी का गठन होता है और कहाँ पर इसका गठन हुआ? नैनीताल में। ऑप्शन थर्ड बिल्कुल राइट आंसर है। वर्ष अठारह सौ सड़सठ में नैनीताल में प्रथम बार भूस्खलन हुआ। इसके कारणों का पता लगाने के लिए हिल साइड सेफ्टी कमेटी गठित की गई और इस कमेटी का गठन किसने किया पूछ लिया जाए तो आपको याद रखना है हेनरी रैमजे द्वारा इस कमेटी का गठन किया गया। अगला क्वेश्चन है, अखिल गढ़वाल सभा की स्थापना किस वर्ष हुई? देखिए, अखिल गढ़वाल सभा की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ बावन में हुई। ऑप्शन सेकंड बिल्कुल राइट आंसर है। अखिल गढ़वाल सभा की स्थापना 10 फरवरी उन्नीस सौ बावन को कहाँ पर हुई? देहरादून में। देहरादून में इस सभा की स्थापना हुई, जिसके अध्यक्ष विशंबर दत्त चंदोला थे। विशंबर दत्त चंदोला का संबंध किस जनपद से है पूछ लिया जाए तो पौड़ी गढ़वाल जनपद के थापली गांव से इनका संबंध है और इन्हें गढ़वाल में हिंदी पत्रकारिता का भीष्म पितामह कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, लोहाघाट व हुड़ेती ताम्रपत्र में किस चंद शासक का उल्लेख मिलता है? देखिए, लोहाघाट व हुड़ेती ताम्रपत्र में किस चंद शासक का उल्लेख मिलता है? रत्नचंद का। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए, भारती चंद जो थे इनके बाद इनके पुत्र रत्नचंद चौदह सौ सतहत्तर ईस्वी में गद्दी पर बैठे और रत्नचंद ने थल के राजा सूर सिंह मेहरा को हराया था। रत्नचंद ने सीरा को जीतकर बसेड़ा राजपूत को वहां का सामंत बनाया था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आप सभी को बताए जा रहे हैं, इन्हें नोट डाउन कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत का सबसे ऊंचा विक्ट्री टावर कौन सा है? देखिए, भारत का सबसे ऊंचा विक्ट्री टावर है फतेह बुर्ज। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। फतेह बुर्ज कहाँ पर लोकेटेड है पूछ लिया जाए तो फतेह बुर्ज है आपके पंजाब में। पंजाब के मोहाली में ये लोकेटेड है और इसकी हाइट की बात करते हैं 328 फीट इस बुर्ज की हाइट है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सा केरल का प्रसिद्ध फेस्टिवल गेम है? देखिए, केरल का प्रसिद्ध फेस्टिवल गेम है इनमें से नौका दौड़। ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। और पूछ लिया जाए किस त्योहार के समय नौका दौड़ या बोट रेस की जाती है, तो देखिए ओणम जो त्योहार है, ओणम त्योहार के समय नौका दौड़ या फिर बोट रेस की जाती है। इसके अलावा देखिए एक और चीज़ ध्यान में रखना है आपको, तमिलनाडु में एक और त्योहार होता है पोंगल। पोंगल नाम का जो त्योहार है ये भी आपका इम्पोर्टेंट है, जो कि कहाँ पर होता है? तमिलनाडु में होता है। और इस त्योहार के मौके पर जलीकट्टू या फिर सांडों की दौड़ की जाती है। तो ये भी आपका महत्वपूर्ण पॉइंट है, पोंगल त्योहार और ओणम त्योहार दोनों ध्यान रखेंगे। ओणम त्योहार केरला का त्योहार है, जबकि पोंगल है तमिलनाडु का। ओणम के मौके पर नौका दौड़ या बोट रेस होती है और पोंगल के मौके पर जलीकट्टू या फिर सांडों की दौड़ की जाती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया? देखिए, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया वर्ष उन्नीस सौ बावन में। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया और यह एक गैर संवैधानिक निकाय है जिसका उद्देश्य राज्यों और योजना आयोग के बीच सहयोग का वातावरण बनाकर आर्थिक नियोजन को सफल बनाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत पंचायती राज व्यवस्था को राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के तहत रखा गया है? तो देखिए, आपको बताना है कौन सा आर्टिकल है जिसके अंतर्गत पंचायती राज व्यवस्था को राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के तहत रखा गया है। ये आर्टिकल है आपका आर्टिकल 40। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अनुच्छेद 40 के अंतर्गत पंचायती राज व्यवस्था को राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के तहत रखा गया है और इसके लिए राष्ट्रीय विकास परिषद ने वर्ष उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में बलवंत राय मेहता समिति की अध्यक्षता में एक समिति गठित की, जिसने अपनी रिपोर्ट वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में सौंप दी। देश में त्रिस्तरीय पंचायती राज सबसे पहले कहाँ पर अपनाया गया, ये क्वेश्चन अगर आप लोगों से पूछ लिया जाता है तो ध्यान रखिएगा। देश में त्रिस्तरीय पंचायती राज सबसे पहले राजस्थान राज्य के नागौर जिले में, राजस्थान राज्य के नागौर जिले में 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को अपनाया गया। इसके बाद आंध्र प्रदेश, बिहार, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, पंजाब, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश तथा पश्चिम बंगाल ने इसे अपनाया। पंचायती राज व्यवस्था को और अधिक प्रभावशाली बनाने के लिए वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में जनता सरकार ने अशोक मेहता समिति का गठन किया। ये ध्यान रखेंगे, अशोक मेहता समिति गठित की गई थी 1972 में, जिसने वर्ष 1978 में यानी कि 1978 में अपनी रिपोर्ट पेश की। इस समिति ने त्रिस्तरीय व्यवस्था को द्विस्तरीय बनाने का सुझाव दिया था। कौन सी ऐसी समिति है बताइए जिसने त्रिस्तरीय व्यवस्था को द्विस्तरीय बनाने का सुझाव दिया, पूछ लिया जा सकता है। तो ये जो समिति थी ये थी कौन सी? अशोक मेहता समिति। और दो स्तर बनाने का इसने सुझाव दिया। द्विस्तरीय दो स्तर कौन कौन से थे? पहला निचले स्तर पर मंडल पंचायत और दूसरा स्तर था जिला स्तर, जिसमें जिला परिषद बनाने का इसने सुझाव दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों के अंतर्गत कौन कौन से वृक्ष आते हैं? देखिए, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों के अंतर्गत आते हैं शीशम, चंदन, साल सभी आते हैं। उपयुक्त तो सभी ऑप्शन फोर्थ बिल्कुल राइट आंसर है। उष्णकटिबंधीय वन उन स्थानों पर पाए जाते हैं जहां 100 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर के बीच वर्षा होती है और इस प्रकार के वन हिमालय की ऊंचाई और प्रायद्वीपीय पठार के उत्तर पूर्वी भाग में मुख्य रूप से पाए जाते हैं और इनमें साल, सागवान, शीशम, चंदन, आम आदि वृक्ष मिलते हैं। अगला क्वेश्चन है, अरावली पर्वत की लंबाई लगभग कितनी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अरावली पर्वत की लंबाई है 880 किलोमीटर। ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और अरावली पर्वत राजस्थान से लेकर राजस्थान से लेकर दिल्ली के दक्षिण पश्चिम तक विस्तृत है और यह विश्व के सबसे प्राचीन पर्वत हैं। ये आपको याद रखना है, ये पर्वत सबसे प्राचीन पर्वत है विश्व के और गुरु शिखर इनकी सबसे ऊंची चोटी है। अरावली पर्वत में सबसे ऊंची चोटी बताइए कौन सी पूछ लिया जाए तो इसका नाम है गुरु शिखर। नोट कर लीजिए, गुरु शिखर इसमें सबसे ऊंची चोटी है और इस पर प्रसिद्ध पर्यटन स्थल माउंट आबू स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? देखिए, भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है लॉर्ड रिपन को। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखेंगे, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम किसने पारित किया था? तो देखिए, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम किसने पारित किया बताना है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका लॉर्ड कर्जन। ऑप्शन थर्ड बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, लोक चित्रकला की मधुबनी शैली भारत के किस राज्य में प्रचलित है? काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपका ये। तो लोक चित्रकला की मधुबनी शैली प्रचलित है भारत के बिहार राज्य में। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? देखिए, विश्व ओजोन दिवस आपके 16 सितंबर को मनाया जाता है। 16 सितंबर को पूरी दुनिया में विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। ओजोन परत के बारे में लोगों को जागरूक करने के साथ ही इसे बचाने के समाधान की ओर ध्यान एकत्रित करने के उद्देश्य से इसे मनाया जाता है और यही इसका उद्देश्य है, ये आपको याद रखना है। तो ओके गाइज, आज के सेशन में इतना ही। आई होप आप सभी को आज का ये सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो सेशन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।